साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस क्लास में अपन पढ़ने वाले हैं इंजेक्शन ट्राईएमसिनोलोन के बारे में। जैसे अपन ने कीटोसिस का एक वीडियो देखा था जिसमें अपन ट्राईएमसिनोलोन का उपयोग करते हैं। ट्राईएमसिनोलोन बहुत ही उपयोगी सा एक इंजेक्शन साबित होता है। फील्ड प्रैक्टिस में बहुत सारे केसेज में इसका उपयोग अपन कर सकते हैं और मार्केट में भी ये अलग अलग नामों से अवेलेबल होता है। दोस्तों क्षेत्र विशेष के हिसाब से अलग अलग प्रिपरेशन इसकी मार्केट में अवेलेबल होती है। तो आज के इस वीडियो में इंजेक्शन ट्राईएमसिनोलोन से रिलेटेड सारी क्यूरीज अपन यहाँ पे क्लियर करेंगे कि ये इंजेक्शन किस प्रकार से अवेलेबल होता है, क्या इसका मैकेनिज्म होता है, क्या इसकी डोज होती है, किन किन कंडीशंस में, किन किन केसेज में इसका उपयोग अपन कर सकते हैं और क्या इसमें सावधानी अपने को रखनी होती है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, आज का अपना टॉपिक है इंजेक्शन ट्राईएमसिनोलोन। इंजेक्शन ट्राईएमसिनोलोन जो होता है दोस्तों मार्केट में कई नामों से अवेलेबल होता है। जैसे जनरल जो अवेलेबल है Inj Vetalog के नाम से होता है ये, ठीक है। उसके अलावा इंजेक्शन कैनालॉग के नाम से भी ये मिलेगा अपने को, इंजेक्शन कार्टालॉग के नाम से भी मिलेगा। उसके अलावा ट्राई एम कोर्ट के नाम से भी ये मिलता है। तो ये बहुत सारी प्रिपरेशंस हैं इसकी जो कि मार्केट में अवेलेबल होती हैं, ठीक है। अब बात करें दोस्तों इसकी प्रिपरेशन की, तो इसकी जो प्रिपरेशन होती है ये आएगी दोस्तों पाँच एम एल की फॉर्म में, ठीक है। पाँच एम एल का प्रेजेंटेशन होता है इसकी वाइल का, यानी एक इंजेक्शन पाँच एम एल का इंजेक्शन अवेलेबल होता है ये। इसके अलावा इसका जो कंसंट्रेशन होती है दोस्तों ये होती है सिक्स एम जी पर एम एल, ठीक है। यानी पाँच एम एल में कितनी दवा हो जाएगी, तीस एम जी क्या होगा, ट्राईएमसिनोलोन इसके अंदर अवेलेबल होता है एक इंजेक्शन में। अब बात करते हैं दोस्तों ये जो ड्रग है ट्राईएमसिनोलोन इसके बारे में। तो देखिए दोस्तों ये जो ड्रग है ट्राईएमसिनोलोन एसीटोनोइड, एसीटोनाइड ये ड्रग का नाम है, ठीक है। और ये किन नामों से अवेलेबल है मार्केट में, ये जो अपन ने ऊपर देखे हैं। ट्राईएमसिनोलोन एसीटोनोइड जो होता है दोस्तों ये एक ग्लूकोकोर्टिकोइड होता है, ग्लूकोकोर्टिकोइड होता है। अगर इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो ये ग्लूकोकोर्टिकोइड्स होता है जो कि सेल्स में ग्लूकोज की अवेलेबिलिटी या उसे एनर्जी कन्वर्जन को बढ़ाता है, ठीक है। जो कोर्टिकोसोन होता है उसकी कंपैरिजन में ये ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं ट्राईएमसिनोलोन एसीटोनोइड। अब देखते हैं दोस्तों किन किन कंडीशंस में इस इंजेक्शन का उपयोग अपने को करना चाहिए। तो जो ट्राईएमसिनोलोन होता है दोस्तों इसको सबसे पहले अपन यूज में लेते हैं कीटोसिस में, ठीक है। इसके अलावा अपन इसको काम में ले सकते हैं दोस्तों अर्थराइटिस में। अर्थराइटिस के अलावा इसको काम में लिया जा सकता है टीनोसाइनोवाइटिस में।
जो कि इन्फ्लामेशन होता है जॉइंट्स का, कीटोसिस हो गया, आर्थराइटिस हो गया, टीनोसाइनोवाइटिस हो गया। इसके अलावा दोस्तों इसको काम में लिया जा सकता है डर्मेटोलॉजिकल डिसऑर्डर जो होते हैं, डर्मेटोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी त्वचा से संबंधित जो भी बीमारियां होती है सभी में इसको उपयोग में लिया जा सकता है। उसके अलावा इसका उपयोग लेते हैं अपन हीमेटोमा के केसेज में, हीमो हीमेटोमा जिसमें क्या होता है ब्लड अक्यूमुलेट हो जाता है स्किन के नीचे, वहाँ पे भी अपन इसका काम में लिया जा सकता है। उसके अलावा दोस्तों इसको काम में लेंगे अपन इन्फ्लामेटरी जो भी डिजीज़ हैं वहाँ पे काम में लिया जा सकता है। उसके अलावा इसका यूज लेंगे दोस्तों अपन प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया इन ईव, यानी जो सीप है जिसके अंदर प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया नामक जो बीमारी होती है वहाँ पे इसको उपयोग में लिया जाता है। तो ये बहुत सारी कंडीशन होती है जहाँ पे इस इंजेक्शन को उपयोग में अपन ले सकते हैं। कीटोसिस है, अर्थराइटिस है, टीनोसाइनोवाइटिस है, डर्मेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है, हीमेटोमा है, इन्फ्लामेटरी जो भी एडिशंस हैं, प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया इन यूज, इन सभी कंडीशंस में इसका यूज में लेते हैं। अब बात करें दोस्तों इसकी डोज की, इसकी डोज रेट जो होती है दोस्तों ये होती है, कैटल और हॉर्स की बात करें, कैटल एंड हॉर्स, ठीक है, कैटल बफेलो एंड हॉर्स मान लीजिए इसको, तो इनके लिए क्या होता है दोस्तों, इसकी टोटल डोज होती है वो 12 एम जी होती है, ठीक है, 12 से लेके 20 एम जी तक टोटल डोज होती है इसकी। जबकि अपन ने देखा इसकी जो प्रिपरेशन है वो कितनी है, सिक्स एम जी पर एम एल की इसकी प्रिपरेशन आती है, ठीक है। तो यहाँ से अपन इसको यूज में ले सकते हैं 12 एम जी से लेके 20 एम जी तक, यानी छः गुणा तीन करें या चार करें तो तीन से चार एम एल के बीच ही इसको उपयोग अपन ले सकते हैं, दो से चार एम एल तक। जबकि डॉग और कैट की बात करें, डॉग एंड कैट्स के लिए इसकी जो डोज रेट होती है दोस्तों point one M G to ले point one M G to point two M G per kilogram body weight, ये इसकी डोज रेट होती है डॉग व कैट के अंदर। अब बात करें दोस्तों इसका जो इंजेक्शन होता है उसको अपन इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं, ठीक है, सबक्यूटेनियस लगा सकते हैं या इंट्रा आर्टिकुलर लगा सकते हैं। इंट्रा आर्टिकुलर यानी जॉइंट्स के अंदर, इंट्रा आर्टिकुलर की जरूरत कहाँ पड़ेगी अपने को, अर्थराइटिस, टीनोसाइनोवाइटिस, इनके जो केसेज होंगे वहाँ पे ये इंजेक्शन अपने को कहाँ लगाना पड़ेगा, डायरेक्टली इनटू द जॉइंट्स. अब बात करें दोस्तों इसके रिपीट करने की, तो ये जैसे इंजेक्शन अपन ने लगाया है तो इसका इफेक्ट लगभग सात से लेकर पंद्रह दिन तक बॉडी में परसिस्ट करता है। सात से पंद्रह दिन तक इसका असर दवा का शरीर के अंदर रहता है। फिर भी अगर रिक्वायर्ड है तो सात से पंद्रह दिन के बाद इसको अपन रिपीट कर सकते हैं। तो आज की इस क्लास में दोस्तों अपन ने ट्राइएम्सिनोलोन एसीटोनाइड से संबंधित जो भी जानकारी थी उसको बहुत संक्षिप्त तरीके से देखा है। धन्यवाद।